आकाशवाणी मध्य प्रदेश से प्रस्तुत हैं प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं रत्नेश सोनी। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI ने आज देश भर में 9,800 करोड़ रुपए से अधिक की पंद्रह हवाई अड्डा परियोजनाओं का उद्घाटन और शिलान्यास किया। प्रदेश के जबलपुर और ग्वालियर के साथ पुणे, कोल्हापुर, दिल्ली, लखनऊ, अलीगढ़, आजमगढ़, चित्रकूट, मुरादाबाद, श्रावस्ती और आदमपुर हवाई अड्डों के बारह नए टर्मिनल भवनों का उद्घाटन किया। ग्वालियर में प्रधानमंत्री ने वीसी के माध्यम से नवनिर्मित राजमाता विजयराजे सिंधिया एयर टर्मिनल का उद्घाटन एवं विभिन्न परियोजनाओं का लोकार्पण व शिलान्यास किया। ग्वालियर में इस अवसर पर मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव, राज्यपाल मंगूभाई पटेल और केंद्रीय मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया उपस्थित थे। साथ ही जबलपुर के डुमना एयर टर्मिनल के नए भवन का लोकार्पण भी किया गया। डुमना एयरपोर्ट अत्याधुनिक सुविधाओं से लैस है। यहाँ विमान कंपनियों के लिए छह जहाँ छह से आठ काउंटर्स हैं, एयर टर्मिनल के लिए भवन के अंदर इंटरनेशनल एयरपोर्ट जैसी सभी सुविधाएँ उपलब्ध हैं। यहाँ इंडोनेशिया से लाए गए दो एरोब्रिज इंस्टॉल किए गए हैं। मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव आज ग्वालियर, यादव ने आज ग्वालियर में आयोजित कार्यक्रम में प्रदेश के मजदूरों को कई बड़ी सौगातें दी हैं। अब अकुशल श्रमिकों की मजदूरी ग्यारह हज़ार चार सौ पचास रुपये, अर्धकुशल श्रमिकों की मजदूरी बारह हज़ार चार सौ छियालीस रुपये और खेतीहर मजदूरों की मजदूरी बढ़कर नौ हज़ार एक सौ साठ रुपये कर दी गई है। पार्ट टाइम मजदूरी करने वालों को भी संबल योजना से जोड़कर लाभ देने की घोषणा भी की गई है। साथ ही मुख्यमंत्री जन कल्याण संबल योजना 2.0 के अंतर्गत तीस हज़ार पाँच सौ इक्यानवे श्रमिक परिवारों के खातों में छह हज़ार अठहत्तर, माफ़ कीजिए, छह सौ अठहत्तर करोड़ रुपए की राशि डालने के साथ ही विभिन्न विभागों के विकास कार्यों का लोकार्पण व शिलान्यास भी किया गया। इस मौके पर मुख्यमंत्री ने दिव्यांग, दिव्यांगता और मृत्यु के आधार पर एक लाख रुपए की सहायता को बढ़ाकर चार लाख रुपए करने की घोषणा के साथ ही मजदूर द्वारा पचास प्रतिशत लागत पर ई स्कूटर खरीदेगा तो उसे भी चालीस हज़ार रुपए की निःशुल्क मदद की जाएगी। इस कार्यक्रम को प्रदेश के कई जिला मुख्यालयों में सजीव दिखाया गया। गुना में कलेक्टर के एनआईसी कक्ष में इसका प्रसारण किया गया। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI कल नईदिल्ली में सशक्त नारी विकसित भारत कार्यक्रम में हिस्सा लेंगे। इस कार्यक्रम में नमो ड्रोन दीदी योजना की लाभार्थी महिलाएँ कृषि ड्रोन का प्रदर्शन करेंगी। इस कार्यक्रम में प्रधानमंत्री एक हज़ार नमो ड्रोन दीदी को ड्रोन सौंपेंगे। नमो ड्रोन दीदी और लखपति दीदी विशेषकर ग्रामीण महिलाओं के आर्थिक सशक्तिकरण और उन्हें वित्तीय स्वतंत्रता उपलब्ध कराने के प्रधानमंत्री के अभियान का हिस्सा है। इस अवसर पर प्रधानमंत्री उन लखपति दीदी को सम्मानित भी करेंगे जिन्होंने दीनदयाल अंत्योदय योजना की सहायता से सफलता हासिल की है। श्री मोदी स्व सहायता समूहों को बैंक ऋण के रूप में लगभग आठ हज़ार करोड़ रुपए की राशि भी वितरित करेंगे। ये ऋण कम ब्याज दर पर दिए जा रहे हैं। भोपाल के फंदा में Indian Institute of Pulses Research Centre पर 102 ड्रोन दीदियाँ जुड़ेंगी। छतरपुर ज़िले के बरेठी में बत्तीस सौ करोड़ रुपए से एनटीपीसी आरईएल के 630 मेगावाट का सोलर पावर प्लांट बनाया गया है, जिसका विधिवत शुभारंभ आज केंद्रीय नवकरणीय ऊर्जा मंत्री आर के सिंह ने वर्चुअल रूप से एवं केंद्रीय सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता मंत्री डॉक्टर वीरेंद्र कुमार ने बरेठी में किया। केंद्रीय मंत्री डॉक्टर वीरेंद्र कुमार ने कहा कि अब इस क्षेत्र के किसानों को एवं आम नागरिकों को विद्युत की समस्या का सामना नहीं करना पड़ेगा। उन्होंने कहा कि टीकमगढ़ संसदीय क्षेत्र में जहाँ रेल यातायात की बेहतर सुविधा मिली है, वहीं फोर लाइन सड़क बना दी गई है। साथ ही सोलर प्लांट भी अब बनने जा रहा है। इस प्रोजेक्ट से तीन लाख से अधिक घरों में पर्याप्त रोशनी मिलेगी। साथ ही रोज़गार के नए अवसर भी सृजित होंगे। अब कुछ समाचार संक्षेप में। पचमढ़ी सिल्क टेक पार्क को कलेक्टर ने मध्य प्रदेश टूरिस्ट सर्किट से जोड़ने के निर्देश दिए। नर्मदापुरम ज़िले की पचमढ़ी स्थित सिल्क टेक पार्क देश में एकमात्र केंद्र है, जहाँ पर मलबरी, तसर, इरी, मूँगा इन चारों प्रकार के रेशम का उत्पादन होता है। शिवपुरी ज़िले में लोकसभा चुनाव शांतिपूर्ण ढंग से संपादित करने को लेकर बॉर्डर मीटिंग का आयोजन किया गया है। बैठक में राजस्थान और मध्य प्रदेश की सीमाओं पर रोकथाम के विषयों पर चर्चा की गई। शहडोल ज़िले में आयोजित राष्ट्रीय लोक अदालत में एक हज़ार सात सौ छियालीस मामलों का निराकरण किया गया है। निराकरण मामलों में एक हज़ार चार सौ सत्तावन प्रकरण प्री लिटिगेशन के थे, जबकि अन्य दो सौ नवासी प्रकरण न्यायालय में लंबित थे। इसी के साथ ये समाचार बुलेटिन समाप्त हुआ।